फाइनली गाइस, कक्षा 12वीं इतिहास का रिवीजन टेस्ट पेपर 2020-21 का सॉल्यूशन आ चुका है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हमें दिया हुआ था, सही विकल्प को चुनकर लिखिए। तो सही विकल्प में पहला क्वेश्चन है हमारा, मिट्टी से बने हल्के प्रतिरूप मिले हैं। मिट्टी से बने हल्के प्रतिरूप कहाँ पे मिले हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सा कालीबंगा। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सा अलेक्जेंडर कथिनम। फिर इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना की। तो इसका सही आंसर होगा हरिसेन ने, ऑप्शन सा। फिर इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन आता है, रेशम के बुनकरों की एक श्रेणी का वर्णन मिलता है। तो इसका सही आंसर होगा मंदसौर, आ ऑप्शन आ मंदसौर। फिर बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो इनका बच, इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ, ऑप्शन आ। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो सेकंड क्वेश्चन में पहला है हमारा, बाट बाट सामान्यतः चर्ट नामक पत्थर से बनाए जाते थे। सामान्यतः चर्ट नामक पत्थर से बनाए जाते थे। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, अभिलेखों के अध्ययन को एपिग्राफी कहते हैं। अभिलेखों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एपिग्राफी। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, देवानाम देवानाम पिय एवं पियदस्सी नामक उपाधि सम्राट अशोक द्वारा अपनाई गई। फिर इसके बाद फोर्थ है, कैलाशनाथ मंदिर कांचीपुरम तमिलनाडु में स्थित है। फिर इसके बाद फिफ्थ है, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर शहर में स्थित है। फिर इसके बाद देखते हैं थर्ड क्वेश्चन, सही जोड़ियों का मिलान कीजिए। है हमारा विजयनगर की स्थापना, तो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, ऑप्शन वाह। फिर इसके बाद दूसरा है हर्षचरित्र, तो हर्ष हर्षचरित्र का होगा ऑप्शन आ बाण भट्ट। फिर इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है हमारा, बंगाल एशियाटिक सोसाइटी का गठन, तो इसका आंसर होगा थर्ड का ऑप्शन सा सत्रह सौ चौरासी। फिर इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण, चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण, तो इसका सही आंसर होगा तीन सौ इक्कीस ईसा पूर्व। फिर इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, मच्छकट्टम, तो मच्छकट्टम का होगा ऑप्शन ई क्षुद्रक। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला क्या है, मोहरों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? तो इसके तीन शहर हैं, मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा एवं लोथल। कौन कौन से शहर हैं? मोहनजोदड़ो, कालीबंगा एवं लोथल। तो इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, अग्रहार किस प्रकार का भूभाग था? मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमि दान में देते थे, क्या है इसका आंसर?
इसमें अग्रहार भूमि के बारे में पूछा गया है। तो अग्रहार भूमि उसे कहा जाता था जिसे मंदिरों तथा ब्राह्मणों को मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी। तो इसका आंसर होगा मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमि दान में देते थे। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आता है, थर्ड क्वेश्चन, इस फिर इसके बाद थर्ड क्वेश्चन आता है, महाभारत का युद्ध किसके मध्य हुआ? तो कौरवों एवं पांडवों। फिर इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन आता है, अलवार कौन थे? तो अलवार चीन तमिल संत कवि थे। फिर इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन आता है, हम्पी नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा तुंगभद्रा। तुंगभद्रा नदी के किनारे हम्पी नगर बसा हुआ है। गाइस अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें।